नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel R K Yojana पर। दोस्तों एक बार फिर आपके लिए एक और नई जानकारी लेकर आपके सामने हाजिर हो चुके हैं। यदि दोस्तों आपके पास APL, bpl, अंत्योदय कोई सा भी एक ration card है तो आज की यह जानकारी आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि यहाँ पर सरकार के जो नए नियम हैं वह लागू कर दिए गए हैं। नियमों के हिसाब से कुछ ऐसे ration card धारक हैं जो अपात्र की श्रेणी में आ गए हैं और कुछ ration card ऐसे हैं जो पात्र माने गए हैं। इसी बीच कुछ ऐसे ration card धारक भी हैं जिन्हें यहाँ पर ये फ्री राशन का लाभ नहीं मिलने वाला है। ये संपूर्ण जानकारी आज आप इस वीडियो में जानने वाले हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले हमारा आपसे एक छोटा सा निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही दोस्तों बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सकें। चलिए दोस्तों अब हम यहाँ पर वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं और आपको सभी जानकारी step by step detail wise में बताते हैं। सरकार के आदेश के बाद कार्रवाई के डर से लोग रोज़ाना अपना ration card वापस कर रहे हैं। ऐसी स्थिति में पात्रों को भी अपना ration card के निरस्त होने का आशंका बनी हुई है। लोगों के शंका को ख़त्म करने के लिए यूपी सरकार के यूपी सरकार ने स्पष्ट कर दिया है कि ration card के निरस्तीकरण के संबंध में कोई नया यहाँ पर आदेश जारी नहीं किया गया है। इसी पर यूपी के खाद्य आयुक्त ने कहा कि ये ration card सत्यापन प्रक्रिया है जो समय-समय से चलती रहती है। ration card सरेंडर करने और पात्रता की नई शर्तों के संबंध में आधारहीन खबर फैल रही है। सच्चाई ये है कि पात्र गृहस्थी ration card धारकों की पात्रता और अपात्रता के संबंध में 7 अक्टूबर 2014 के शासनादेश के मानक निर्धारित किए गए थे, जिसे जिसमें वर्तमान में कोई परिवर्तन नहीं किया गया है। खाद्य आयुक्त ने लोगों के बीच ration card को लेकर फैल रही खबर को स्पष्ट करते हुए कहा कि सरकारी योजनाओं के अंतर्गत आवंटित पक्के मकान, बिजली कनेक्शन, एकमात्र एकमात्र शस्त्र लाइसेंस धारक, बाइक के मालिक और दोस्तों यहाँ पर गांव और मुर्गी पालन के आधार पर किसी भी कार्ड धारक को अपात्र घोषित नहीं किया जा सकता है। बता दें कि पात्र लोगों का नियमों के अनुसार नए ration card बनाने की प्रक्रिया चल रही है। दोस्तों जिसका भी नया ration card बनाया जाएगा तो सिर्फ और सिर्फ इस नियमों के अनुसार ही बनाया जाएगा। जिनके घर में ये कनेक्शन है, ये सभी चीज़ें पाई जाती हैं, उनका नया ration card बना दिया जाएगा। सरकार अपात्र लोगों से ration card जब्त करेगी, साथ ही कार्ड द्वारा सरकार से लिए गए राशन की उनसे रिकवरी भी की जाएगी। इस बात को लेकर लोगों में खौफ बना हुआ था। खाद्य आयुक्त ने स्पष्टीकरण के बीच लोगों दोस्तों लोग बड़े पैमाने पर ration card वापस कर रहे हैं। दोस्तों यहाँ पर हम आपकी जानकारी के लिए बता दें जो अपात्र राशनकार्ड धारक हैं उनसे यहाँ पर कोई भी वसूली नहीं की जाएगी और ना ही उनसे उनके खिलाफ यहाँ पर कोई सख्त कार्रवाई की जाएगी। अब दोस्तों बात करते हैं यहाँ पर ये है राशनकार्ड धारक आ गए हैं अब अपात्र की श्रेणी में। दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पर शहर या नगरीय इलाकों के बारे में जो व्यक्ति ration card धारक है रहते हैं। परिवार के पास 80 वर्ग मीटर की व्यावसायिक जगह हो और एक से अधिक शस्त्र लाइसेंस वाले परिवार सभी आयकर दाता जो यानी कि टैक्स देता है। परिवार में चार पहिया वाहन, एसी पाँच के वे का जनरेटर हो। परिवार के किसी सदस्य के पास दोस्तों यहाँ पर सम्मिलित 100 वर्ग मीटर से ज़्यादा खुद का प्लाट या फ्लैट या मकान हो। अब दोस्तों वे तो जो हमने आपको बताए हैं वे शहर के बारे में थे। अब बात करते हैं ग्रामीण इलाकों के बारे में। यहाँ पर दोस्तों सभी आयकर दाता शामिल किए गए हैं। ऐसे परिवार जिनकी सालाना आय दो लाख रुपए से ज़्यादा हो, परिवार में चार पहिया वाहन, ट्रैक्टर, हार्वेस्टर या एसी पाँच के वे का जनरेटर हो, परिवार में पाँच एकड़ से अधिक संचित भूमि हो, तो दोस्तों ऐसे सभी को यहाँ पर अपात्र राशनकार्ड श्रेणी में लिया गया है। अगर आप शहर में रहते हैं या ग्रामीण क्षेत्र में रहते हैं, अगर आपके घर में आपके घर में ये सभी चीज़ें पाई जाती हैं तो दोस्तों आप अपात्र राशनकार्ड की श्रेणी में आ गए हैं। आप अपना ration card ना तो अपडेट करा सकते हैं, ना नवीनीकरण करा सकते हैं, ना दोस्तों आप राशन प्राप्त कर सकते हैं। अब दोस्तों जो free ration है वह किन लोगों को यहाँ पर दिया जाएगा। दोस्तों यहाँ पर जो हमने आपको बताए थे कि ये व्यक्ति यहाँ पर पात्र राशनकार्ड की श्रेणी में आ गए हैं, जिनका दोस्तों यहाँ पर नया ration card बना बनाया जा रहा है इन नियमों के अनुसार, यानी कि जिनके पास यहाँ पर आवंटित पक्का मकान है, बिजली कनेक्शन है, एकमात्र शस्त्र लाइसेंस है, बाइक के मालिक हैं, गो या मुर्गी पालन करते हैं, दोस्तों इनका यहाँ पर नया ration card बनाया जा रहा है इन नियमों के अनुसार ही। और दोस्तों उनके ही इन्हीं व्यक्तियों को यहाँ पर दोस्तों फ्री राशन का लाभ दिया जाएगा। अगर महीने में दो बार फ्री राशन दिया जाता है और साथ में यहाँ पर दोस्तों गेहूँ, चावल, नमक, चीनी, आटा, खाने का तेल, चना आदि दिया जाता है तो दोस्तों इनको भी दिया जाएगा। ये दोस्तों डिपेंड करता है कि आपके पास कौन सा ration card धारक आप कौन से ration card धारक हैं। यदि जानकारी को लेकर आपके मन में कोई भी सवाल है, कोई भी डाउट है, तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर हमसे पूछ सकते हैं, आपके सभी सवालों का जवाब दे दिया जाएगा। यदि आपको हमारी दी हुई जानकारी थोड़ी सी पसंद आई है तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि आपके एक लाइक से हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेट मिलता है, जिससे हम प्रेरित होते हैं आपके लिए नई नई जानकारी लाने के लिए। लास्ट में निवेदन यही करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें। अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।